मिया नसीरुद्दी द्वारा लेखी का कृष्णा सोबनती ये कहानी है जब एक दोपहर मैं जामा मस्जिद के पास गड़िया महले से गुजर रही थी कि तभी मैंने एक मामली सी अंधेरी दुकान में आटे का एक बहुत बड़ा धेर संते देखा तो सोची साइद सिवई बनाने के दुकान होगी लेकिन पास खड़े लोगों से मालूम पड़ा मैं किसी ऐसे वैसे नहीं खानदानी नान बाई मिया नसीरुद्दीन के दुकान में खड़े हैं मिया नसीरुद्दीन 56 प्रकार की नान मतलब रोटियां बनाने के लिए पूरे दिल्ली में फेमस है हमने दुकान के अंदर जहाका तो पाया मिया चार पाई में बैठे बीडी का मस्ट आनंद ले रहे है हमें ग्रहाक समझ उन्होंने कहा फर्माईए जनाब मैंने जुजकते हुए कहा अगर आपके पास वक्त हो तो आपसे एकाज सवाल पूछने थे मिया पूरे एटिट्यूड में अपना सर हिलाया और बोले निकाल लेंगे थोड़ा वक्त वगेरा पूछिए क्या पूछना है आपको मेरे कुछ पूछने से पहले ही मिया दुबारा बोल पड़े मैडम जी कहीं आप पत्रकार वत्रकार तो नहीं है अजी हमें तो अकबार छापने और पढ़ने वाले दोनों ही कतई निठल्ले लगते हैं खेर अब आप आई गई हैं तो पूछिए क्या पूछना है मैंने कहा अजी इतने प्रकार की रोटियां बनाना कहां से सीखा आपने सवाल सुनते ही मिया ने ऐसे देखा जैसे पता नहीं मैंने क्या पूछ लिया हो और कहा क्या मतलब अरे नान बनाना सीखने के लिए भला सुनार या लोहार के पास थोड़ी जाऊंगा मैंने तो ये नान बनाना अपने पिता जी से सीखी है और उन्होंने अपने पिता जी से सीखी थी लेखिका पूछती है आपके पिता और दादा जी ने नसीहते तो बहुत सी दी होंगी, कुछ हमें भी बता दीजिए जिसे सुन, मिया नसीरुदीन कहते है नसीहते कहे कि मिया काम करने से आता है, नसीहतों से नहीं लेकिका ने कहा, वजह फरमाया, लेकिन फिर भी जब इस काम में लगे होंगे तो पिता जी ने सीख के तोर पे कुछ तो कहा होगा, वही बता दीजिए नसीरुदीन साहब ने जल्दी से बीडी की दो-तीन कस्तें कीची और गला साफ कर बड़े अंदाज से बोले अगर आपको कुछ कहलवाना ही है, तो बताए देते हैं आपने स्कूल तो देखा होगा ना, जब बच्चा स्कूल में पढ़ने जाता है तो टीचर बोलते हैं, बोलो छोटा आ, तो बच्चा बोलता है छोटा आ, बोलो बड़ा आ, तो बच्चा बोलता है बड़ा आ, कुछ समझी, टीचर जैसा करने को कहता है, बच्चा ठीक वैसा ही करता है, और पढ़ाई सीख जाता है, ठीक वैसे ही पिता जी ने जैसा करने को कहा मैं करता गया और बन गया नान भाई अब इसमें नसीहतों को भला क्या काम बताईए आप खुदी कि तबHI दुकान के सामने से गुजरते मीर साहब को अवास दे डूली कहो भाई मीर साहब सुबह नान लेने ना आना हुआ पर क्यों मीर साहब ने सर हिलाया और कहा मिया अभी लौट के आते हैं फिर बताएंगे और निकलते बने जिसके बार लेखिका ने कहा मिया आप कुछ पढ़ाई के बारे में बता रहे थे बताईए बताईए मिया ने कहा हाँ मान लो कोई बच्चा किये जी फुर्स्ट आच में बढ़ी जाए तो कुछ सीख पाएगा का नहीं न वैसे ही मैंने सीठे नान बनाना नहीं चालू कर दिया पहले मैं भट्टी बनाना सीखा उसे सही आच में जलाना सीखा और तो और बरतन धोना सीखा फिर कहीं जाके धीरे धीरे नान बनाना सीखा मिया ने हमारी त हब तालीम की तालीम भी बड़ी चीज होती है मतलब नान भई बनाना सीखने के लिए हमने पहले बागी काम करना सीखा पहले बेस बनाया सीधा नान भई बनाना चालू नहीं कर दिया मैंने सर हिलाया और कहा वाह मिया क्या कहा है मान गए आपको अब ये सुन मिया जोस में आ एकार सवाल और पूछ लिया हमने पूछा मिया यहां नान बाई तो बहुत से होंगे नहीं मिया ने घूर के देखा और कहा हाँ बहुत से हैं लेकिन हमारी तरह कोई खानदानी थोड़ी अरे आपको क्या पता एक बार तो हमारे बुजूर्गों से दिल्ली के बादसाह सलामत ने कहा मिया वही वही खाते खाते ठक गये हैं कोई ऐसी चीज खिलाव जो ना आग से पके ना पानी से बने मैंने जट से पूछा तो क्या उनसे कुछ बनी ऐसी चीज मिया ने कहा क्यों नहीं बनती भला बनी और तो और बादसाह सलामत ने बहुत तारीय फिर भी की हमने ज ये कहावत है कि खांदानी नान बाई कुए में भी रोटी पका सकता है। मैंने कहा क्या? लेकिन ये कैसे हो सकता है? मिया ये कहावत सच भी है कि नहीं? मिया ने गुस्टे से कहा नहीं तो क्या जूट है आप ही बताईए रोटी बनाने में भला जूट का क्या काम जूट से रोटी बनेगी क्या नहीं नहीं बताईए आपने कभी जूट से रोटी पक्ती देखी है क्या मुझे जबजस्ती सर हिलाना ही पड़ गया और मैंने कहा हाँ सही कह रहे हैं जूट से रोटी कैसे बनेगी वैसे मैंने हिम्मत करके एक और सवाल पूछी लिया वैसे मिया ये तो बताएं आपके ये जो पूरवर्ष थे वो दिल्ली के किस बादसा के यहां काम करते थे मिया नहीं कहा अरे साहिब क्यों बाल की खाल निकालने में लगी हो कह दिया ना बादसा के यहां काम करते थे इतना काफी नहीं है क्या लेखी का थोड़ी मुस्कराई और कही हाँ काफी तो है लेकिन बादसा का कुछ नाम पता तो होगा मिया ने चिड के कहा फिर वही बात आपको बादसा को चिठी भीजना है क्या अब मिया हमारे उपर चिला तो सकते नहीं थे तो वो अपने कारी गर को चिलाते हुए बोले अरे ओ बबबन मिया भट्टी सुलगा दो तो काम निपढ़िया है मैंने पूछा वैसे ये बबबन मिया कौन है साहिब उन्होंने कहा कौन मतलब अरे अपने कारी गर हैं और कौन होंगे भला दिल तो था कि पूछ लें आपके यहां कारी गर लगे हुए हैं बच्चे बगर नहीं है क्या लेकिन मिया के चेहरे में वो गुस्सा देख हमने अपने प्रस्ण अपने अंदर ही निगर लिये खेर हिम्मत करके एक आखरी सवाल मिया से पूछी लिया अरे मिया ये तो बताएं यहां भट्टी में कौन कौन सी रोटियां पकती हैं लग तो नहीं रहा था कि मिया कोई जवाब बखहरा देंगे लेकिन वो छुटकारा पाने के लिए रोटियां गिनवाना चालू कर दिये दस बारा नाम गिनवाने के बाद उन्होंने तेवर में चड़कर मुझे घूरते हुए कहा पता है जो टुनकी रोटी है वो पापर से भी ज़्यादा पतली होती है किसी दिन खिलाएंगे आपको मिया ने एक लंबी सांस ली और कहीं खयालों में खोते हुए कहा उतर गया वो जमाना और गये वो लोग जो खाने और पकाने की कद्र किया करते थे तो बस यहीं पर खतम होता है हमारे ये प्यार से चैप्टर मिलते हैं अगली वीडियो में अगले चैप्टर के साथ देखने के लिए प्लेलिस्ट में क्लिक करें और तब तक ही लिए दीजी मुझे इजाजत नमस्कार